तो सुखोंश॑ 6जी पापिना दे yar नमस्कार धोस्तों अपने बारे में तक अच्छे सजाते हैं लेकिन अच्ट हम करते हैं जो रंगों की होली से एक दिन पहले बनाई जाती है जिस दिन होली का दहन किया जाता है कहते हैं इस दिन जो भी बुराई होती है उस दिन जला कर सब कुछ नस्ट कर देती है जितने में बुराईयां आपके आसपास और नकारात्मक सक्तियां होती है सबी कुछ होली का दहन में जला कर सब अगनी को प्राप्त कर देते हैं कहा जाता है जिस दिर होली का दहन मनाया जाता है उस जिन छोटी होली भी कहा जाता है आज जानेंगे हम होली का दहन की कथा के बारे में होली का हम फागुन मास के महिने में बनाते हैं कहते हैं कि इस प्रिफ्वी पर हिन कर्षय नाम का असूर है था था। वह चाहता था कि कोई भी व्यक्ति किसी भी भगवान की बंदना ना करें। वह सिर्फ उसे ही पूजे और उसे ही अपना भगवान मारें। इसलिए वह अपना खौफ पूरे संसार में विखेणना चाहता था जिस कारण से होलिका के बारे में हम कथा स्टार्ट करते हैं। उसका पुत्र पहलाद जो कि भगवान इश्वर की बंदना करता था और अपने पिता का कहना नहीं मारता था वह अवहिलना करता था। तो इसी कान्ट से हेनक अश्यप ने अपने पुत्र को सजा देने यानि डंड देने का ठान लिया और उसने अपनी वहन होलिका से कहा कि वहाँ उसे अपनी कोद में लेकर अगनी में बैठ जाए क्योंकि हुलिका को वर्दान था कि वह अगनी में बैटकर चलेगी नहीं जैसे ही हिनक अश्यप ने हुलिका और पहलाद को अगनी में बैठाया वैसे ही हुलिका जलकर राख हो गई और पहलाद सही सलामत बच गए इसलिए भी कहा जाता है कि हम नकारात्मक सक्तियों और बुरायों को जलाने के लिए हम लोग हुलिका का देहन करते हैं और ये कारें हम घर के बाहर करते हैं और बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है हुलिका दहन के एक परपरा भी है कि जब हम हुलिका को जलाते हैं तब हम उसमें अनाच भी बुनते हैं और बहें अनाच बुनने के बाद उसकी जो राक होती हैं उसे अपने माथे पर लगाते हैं कहते हैं, होलिका का नाम होलका से पढ़ाया है, होलका आनाज से ही मिलकर बना हुआ है, इसलिए होलिका से ही होलिका नाम पढ़ा हुआ है, इसी को होलिका देहन कहा जाता है, इस दिन कहते हैं कि अगर हम इसकी राक लगाते हैं, तो इससे हमारे आसपास नकारात्मक साया दूर झब रहेगा और बूरी सक्तिया ही हम पर परभाव नहीं डाल सकती हो लिज करते हैं होल इका हर देहन कर में में सब्सक्राइब सक्षाह दोड़ाते हैं इस दिन बुराई पर अच्छाई की जीत हुई थी ये होलिका दहन के रूप में मनाया जाता है। होलिका का तोहार पूरे विश्व में बड़े धूंगधाम से मनाया जाता है। तो ये हैं होलिका दहन के कारण। मेरी वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।